तो आज हम देखेंगे कि डायोड कैसे काम करता है, वो कितने तरह का होता है और उसके फंक्शंस। देखिए, डायोड में जनरली दो जंक्शन होता है, ठीक है, दो जंक्शन या दो उसके टाइप होते हैं। एक साइड हुआ आपका पॉजिटिव साइड, एक साइड हुआ नेगेटिव। इसको कैथोड भी बोलते हैं नेगेटिव को, और पॉजिटिव को एनोड भी बोलते हैं। एनोड साइड और कैथोड साइड। तो पैकेज में आप एक तरफ देखिएगा एक दागी रहेगा, एक एक मार्क रहेगा, तो वो हमारा कैथोड साइड होता है और अपोजिट साइड हमारा एनोड साइड होता है। अब क्योंकि ये डायोड, नॉर्मल डायोड हमारा फॉरवर्ड बायसिंग में काम करता है, तो ये डायोड देखिए यहाँ पे, ये हो गया पॉजिटिव, ये हो गया नेगेटिव। तो इधर से इधर जब जाता है उसको फॉरवर्ड बोलते हैं, इधर से इधर जब जब जाता है तो उसको रिवर्स बोलते हैं। इसका थ्योरी बहुत लंबा है, वो थ्योरी से हमको लेना देना नहीं होना चाहिए, नहीं तो आप थ्योरी में बहुत बुरी तरह फंस जाएंगे। तो हमको बस समझना है कैसे हम पहचानेंगे और कैसे उसको टेस्ट करेंगे। तो देखिए, तो डायोड का काम क्या होता है, ये सिर्फ एक ही साइड में करंट को फ्लो करेगा, पॉजिटिव टू नेगेटिव साइड में फ्लो करेगा, खाली पॉजिटिव टू नेगेटिव, मतलब फॉरवर्ड बाइसिंग में ये करंट को फ्लो कर देगा, रिवर्स बाइसिंग में करंट को रोक देगा। मतलब ये एक तरह का प्रोटेक्शन का भी काम कर रहा है कि इस तरफ जाने दे रहा है, इस तरफ नहीं जाने दे रहा है। और एक तरफ यूनिडायरेक्शनल फ्लो, एक तरफ ये फ्लो करेगा, ऑपोजिट साइड में फ्लो नहीं करेगा। ठीक है, इतना आपको समझ में आया। चलिए आगे देखते हैं। देखिए चेकिंग, चेकिंग कैसे करेंगे एक डायोड को। तो चलिए फिर से हम पीछे जाते हैं। देखिए बहुत इजी है, समझिए इस तरफ से कि मल्टीमीटर में भी दो प्रोब होता है, एक पॉजिटिव होता है, एक नेगेटिव होता है। नेगेटिव हमारा ब्लैक होता है, पॉजिटिव हमारा रेड होता है। तो जैसे आप मल्टीमीटर को पहले आप कंटिन्यूटी मोड में रख लीजिएगा, उसके बाद जैसे आप मल्टीमीटर का पॉजिटिव प्रोब को डायोड का पॉजिटिव साइड में रखिएगा और मल्टीमीटर का नेगेटिव प्रोब को डायोड का नेगेटिव साइड में रखिएगा तो कुछ वैल्यू आएगा। हम उसको देखेंगे प्रैक्टिकली, लेकिन कुछ वैल्यू आएगा। और जब उसको रिवर्स करेंगे तब कुछ वैल्यू, कुछ भी वैल्यू नहीं आएगा, वो नो वैल्यू दिखाएगा। अगर फॉरवर्ड बायसिंग में वैल्यू कुछ आ रहा है और रिवर्स बायसिंग में कुछ भी वैल्यू नहीं आ रहा है, मतलब हमारा डायोड सही है। अब ख़राब कैसे हो सकता है? कॉमन सेंस की बात है, अगर दोनों तरफ वो वैल्यू आ रहा हो तो भी ख़राब होगा, अगर दोनों तरफ वैल्यू नहीं आ रहा है तो भी ख़राब होगा।
तो ये हो गया हमारा तरीका डायोड को टेस्ट करने का। ठीक है, वही चीज़ यहाँ पे लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं। Red probe at anode, black probe at cathode should get value. Reverse the probe, no value. Faulty means show the same value, no value, low value on both side. मतलब एक डायोड सही तभी होगा जब एक साइड में वैल्यू आ रहा होगा, दूसरे साइड में वैल्यू नहीं आ रहा होगा। बस इतना ध्यान में रखिए, मल्टीमीटर कंटिन्यू कंटिन्यूटी मोड में रख के। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए फॉरवर्ड बायसिंग मतलब मैंने बोला पॉजिटिव से नेगेटिव जाएगा और नेगेटिव से पॉजिटिव नहीं आएगा, तो ये नॉर्मल डायोड है हमारा। अब देखिए ये पॉजिटिव से नेगेटिव चला जा रहा है, पॉजिटिव से नेगेटिव हमारा जा रहा है। ठीक है, अब क्या है हमारा इसी तरह से और एक डायोड होता है, शॉटकी डायोड जिसको बोलते हैं। पहचानेंगे कैसे डायोड को? यहाँ पे एक सीधा लाइन है ट्रायंगल के साथ, उसमें एस लिखा होगा तो शॉटकी डायोड। तो डायोड और शॉटकी डायोड में डिफरेंस बस इतना है कि शॉटकी डायोड का स्विचिंग और फास्ट होता है, लेकिन आजकल डायोड भी बनने लगा है जो बहुत फास्ट स्विचिंग काम कर रहा है। तो ये डिज़ाइनर का आइडिया है कि वो डायोड लगाएगा कि शॉटकी डायोड लगाएगा, दोनों का काम लेकिन एक ही है, बस शॉटकी डायोड स्विचिंग फास्ट करता है। ठीक है, तो देखिए देखिए ये शॉटकी डायोड है हमारा, ये देखिए कैसे काम कर रहा है, ये भी वही सेम काम कर रहा है, लेकिन हमारा ये थोड़ा फास्ट है। ठीक है, ये अब हम देख नहीं सकते कितना फास्ट है। ठीक है, वो सर्किट डिज़ाइन जो करते हैं वो सोच समझ के कितना फास्ट कब चाहिए कब स्लो चाहिए, बहुत कुछ होता है सर्किट में। कभी किसी चीज़ को स्लो डाउन करना पड़ता है सिग्नल को या वोल्टेज को, कभी थोड़ा फास्ट करना पड़ता है, तो उस रिक्वायरमेंट के हिसाब से वो कंपोनेंट सेट करते हैं। ठीक है, तो अब देखिए रिवर्स बायसिंग मैंने जैसे बोला, रिवर्स बायसिंग में डायोड फ्लो नहीं करेगा। देखिए रुक गया। ठीक है, देखिए फिर से मैं दिखा दूं, देखिए रिवर्स बायसिंग में ये रुक गया और गया नहीं वो। तो यही है फीचर डायोड का। तो अब हम देखेंगे कि डायोड भी दो तरह का आता है, दो मटेरियल का आता है। एक जर्मेनियम डायोड होता है और एक हमारा सिलिकॉन डायोड होता है। तो देखिए आप समझिए अच्छे से, जर्मेनियम डायोड अगर होगा तो डायोड का एक खुद का एक वोल्टेज लेवल होता है। जर्मेनियम डायोड अगर है तो 0.3 लेवल होगा। तो ये जब क्रॉस करेगा तो उसका जितना लेवल होगा वो उतना वो एब्जॉर्ब कर लेगा और बाकी छोड़ेगा। मतलब 5 में से 0.3 अगर माइनस कर दे तो जितना निकलना है उतना वो वोल्टेज निकालेगा। देखिए यहाँ पे ये घुसा घुस के निकला कितना, 4.7, 0.3 माइनस हो गया। ये ध्यान में रखिएगा, डायोड मोड पे पूरा वोल्टेज क्रॉस नहीं करता है, जितना उसका वैल्यू होगा उतना वो ड्रॉप करके आगे निकालेगा। अब आगे देखते हैं, सिलिकॉन डायोड में सेम 0.7 है, मतलब 5 से 0.7 वोल्ट माइनस करके वो निकलेगा और 4.3 वोल्ट ये प्रोवाइड करेगा। तो ये हो गया हमारा शॉटकी डायोड और नॉर्मल डायोड का फीचर। अब और एक तरह का डायोड आता है जिसको हम बोलते हैं जेनर डायोड। ठीक है, जेनर डायोड में हमने शॉटकी डायोड में देखा था एस था, जेनर डायोड में जेड होगा। अब शॉटकी से एस याद रखिएगा, जेड से जेनर याद रखिएगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पे डिफरेंस क्या है, जेनर डायोड हमारा फॉरवर्ड बायसिंग में नहीं काम करता है, वो रिवर्स बायसिंग में काम करता है। मतलब रिवर्स बायसिंग में फॉर ये आपको फ्लो करेगा, फॉरवर्ड बायसिंग में फ्लो नहीं करेगा। ठीक है, मतलब कैथोड से एनोड चला जाएगा लेकिन इधर से इधर नहीं आएगा, जस्ट उल्टा, डायोड का उल्टा काम करता है। लेकिन उसको यूज़ किया जाता है दो तरीके से, एक सीरीज वे में और एक पैरेलल वे में। तो वो दो तरह का काम करता है। चलिए देखते हैं। देखिए यहाँ पे अब मैंने सप्लाई में 9 वोल्ट दिया है और डायोड का वैल्यू है 3 वोल्ट। जैसे जर्मेनियम सिलिकॉन अपना वैल्यू को ऑब्जर्व करके बाकी निकालता था, ये भी वही करेगा, 3 वोल्ट ऑब्जर्व करके बाकी निकाल देगा, लेकिन in reverse way, reverse side में देखिए, ये फॉरवर्ड साइड में नहीं हो रहा है, रिवर्स साइड में उल्टा हो रहा है। ये हो गया हमारा सीरीज, सीरीज मतलब एक लाइन में जा रहा है। ये देखिए यहाँ पे जब लाइन में जाएगा, जब सीरीज में जाएगा तो क्या करेगा वो, उसका जितना वैल्यू होगा उतना ऑब्जर्व करके बाकी वो निकाल देगा। ठीक है, लेकिन जब जेनर डायोड को हम पैरेलल टू ग्राउंड करेंगे तब वो क्या करेगा, रेगुलेटर की तरह काम करता है। ये सब चीज़ आप धीरे-धीरे बाद में समझ जाएँगे और ये वीडियो को बार-बार देखिए, आपको धीरे-धीरे समझ में आने लगेगा क्या है मतलब। मैंने क्या बोला, जेनर डायोड को जब पैरेलली हम ग्राउंड के साथ लगाते हैं तो वो रेगुलेटर की तरह काम करता है, मतलब डायोड का जितना वैल्यू होगा उस पाथ में उतना ही वोल्टेज उसको मिलेगा, ताकि चाहे इनपुट आप जितना भी दो। ठीक है, तो देखते हैं इसका फिगर। देखिए यहाँ पे, देखिए यहाँ पे मैंने 9 वोल्ट दिया है, ये रजिस्टर बीच में लगा दिया ताकि ये गैप हो जाए इसमें इसमें, ठीक है, नहीं तो ये काम नहीं करेगा। अब यहाँ पे ये 3 वोल्ट का मैंने जेनर डायोड लगाया हुआ है। अगर 3 वोल्ट का जेनर डायोड ग्राउंड कर दिया है मैंने, तो ये पाथ पे जैसे आएगा ये 3 वोल्ट ही आएगा। यहाँ पे आप 10 दीजिए, 20 दीजिए, 5 दीजिए, 6 दीजिए, जितना दीजिए, यहाँ पे आते ही वो 3 हो जाएगा। तो मतलब ये रेगुलेटेड वोल्टेज, मतलब जितना उसको देना है वो उतना ही देगा।
समझ रहे हैं? तो देखते हैं, चलिए 9 वोल्ट देखिए आया, देखिए 3 वोल्ट पास किया। तो जेनर डायोड को जब हम पैरेलली लगाते हैं तब ये ऐसा काम करता है, ठीक है। और सीरीज में लगाने से क्या करता है, अब देखिए आप समझिए इस चीज़ को, चलिए मैं समझा ही देता हूँ। देखिए ये क्या कर रहा था सीरीज में, क्या कर रहा था सीरीज में, कर रहा था ये कि 3 वोल्ट ये रख रहा था ना, रख दे रहा था ना, अटक अटका दे रहा था, ब्लॉक कर रहा था, बाकी वो छोड़ रहा था। अब देखिए पैरेलल में ये 3 वोल्ट का है, ये 9 वोल्ट जब यहाँ पे आएगा ये क्या करेगा, 9 से माइनस छः वोल्ट ये पार कर देगा ग्राउंड को, मतलब ख़त्म हो जाएगा, लेकिन 3 को ब्लॉक कर देगा। 3 को जब ब्लॉक करेगा तो यहाँ पे कितना आएगा, तब 3 वोल्ट आएगा। यही कॉन्सेप्ट है। तो उसको बस लगाने का तरीका अलग है, काम वो वही करता है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा डायोड।